हेलो दोस्तों, मैं ओम शर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel the A1 study पर। तो iran और israel के मध्य जो इस समय युद्ध चल रहा है, वहां पर एक nuclear टेस्ट किया गया है। कहां पर किया गया है वो भी आप लोगों को बताएंगे। और pakistan गुप्त रूप से जो हेल्प कर रहा है israel की, वो भी बहुत बड़ी बात है। ऐसी रिपोर्ट निकलकर सामने आ रही है, सारी अपडेट बताएंगे एक एक करके। तो सबसे पहले ये हमारा टेलीग्राम, ये इसका स्कैन कोड, आप इसको स्कैन करके हमारे टेलीग्राम लिंक से जुड़ सकते हो। यदि यहाँ से स्कैन नहीं होता तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सभी लिंक दिए होते हैं, चाहे टेलीग्राम हो, व्हाट्सएप हो या Instagram, आप हमसे कनेक्ट हो सकते हो। तो जैसा कि पता है, आज के समय में israel एक तरफ से हमास का सामना कर रहा है और दूसरी तरफ से लेबनान में बैठा हिजबुल्लाह का सामना कर रहा है। लेकिन वर्तमान में हिजबुल्लाह पर जवाबी कार्रवाई भी israel द्वारा की जा रही है। और जब से iran द्वारा israel पर हमला किया गया है, तब से iran को भी डर है कहीं israel जवाबी कार्रवाई ना कर दे। लेकिन ऐसे में आपको यह पता चले कि pakistan जो हमेशा से मुस्लिम देशों के समर्थन में खड़ा रहता है, वो israel की गुप्त रूप से मदद कर रहा है, तो आपको क्या लगेगा? एक Shocking News है जो रिपोर्ट निकलकर सामने आई है, क्योंकि एक रिपोर्ट जो लीक हुई है इसके बारे में भी आप लोग को बताएंगे। पहले israel में और pakistan में आखिर हो क्या रहा है, सबसे पहले ये देखते हैं। तो सबसे पहले यदि देखें 7 अक्टूबर, जो कि एक साल हो चुके हैं, इस 7 अक्टूबर को क्या हुआ था israel के अंदर पूरी दुनिया ने देखा, जो हमास द्वारा नरसंहार किया गया था और आईडीएफ उस समय फेल हो गया था। यदि देखा जाए इस समय जो नरसंहार हुआ था, जब से लेकर अब तक लगातार हमास पर अटैक किए गए हैं israel के द्वारा। अब israel का जो युद्ध था वो हमास के साथ था, धीरे धीरे किसके साथ हो गया, लेबनान में बैठा हिजबुल्लाह के साथ हुआ, उसके बाद क्या हुआ, iran के साथ हुआ। चारों तरफ से israel को घेरने की यहां पर कोशिश की गई थी। अब क्या हुआ यदि देखे जाए तो israel ने गाजा के अंदर जो कार्रवाई की है उस पर हमास ने भी बोल दिया है कि वो अटैक करेगा, वो युद्ध की धमकी देता है हमास। जबकि हमास का देखा जाए अस्तित्व धीरे धीरे खत्म ही होता जा रहा है, गाजा का जो हाल किया है israel के द्वारा। अब यदि आगे की तरफ देखें तो आप देख सकते हो अर्थक्वेक जो कि iran के मध्य देखा गया था, ये बताया जा रहा है ये जो अर्थक्वेक था ये अर्थक्वेक नहीं था, बल्कि ये nuclear टेस्टिंग की गई थी iran के द्वारा, जिसके झटके महसूस किए गए थे दूर दूर तक। आप देख सकते हो। उसके बाद ट्विटर पे भी ट्रेंड कराया जाने लगा कि Iran has gone nuclear since last night, मतलब लास्ट नाइट nuclear टेस्ट किए गए हैं iran के द्वारा। They use the test bomb 10 kilometre below, मतलब आप 10 किलोमीटर की जो रेडियस होती है वहां तक इसके झटके महसूस किए गए थे। 4.6 तीव्रता का ये भूकंप आया था, लेकिन वास्तव में भूकंप नहीं था, ऐसा बताया जा रहा है। जो रिपोर्ट आई है ये nuclear टेस्ट किया गया था। अब यदि pakistan की तरफ देखें तो pakistan की जो इमरान खान की पार्टी है वो कंटिन्यू pakistan के अंदर प्रोटेस्ट कर रही है। हालांकि अभी लास्ट बार मैंने आप लोगों को बताया था जो क्लास ली थी उसमें कि लगभग जो 200 से ज्यादा पीटीआई वर्कर है उनके ऊपर राजद्रोह का मुकदमा चलाया गया है और 1000 से ज्यादा इमरान खान की पार्टी के वर्कर है उनको अरेस्ट किया गया है pakistan के अंदर, क्योंकि वहां पर बड़े स्तर पर गवर्नमेंट के खिलाफ वहां पर प्रदर्शन किए जा रहे हैं, प्रोटेस्ट किए जा रहे हैं। इमरान खान अभी इस समय जेल के अंदर है और pakistan की मुसीबत इस समय कम होने का नाम नहीं ले रही। आप यहां पर भी देख सकते हो जो pakistan का पुलिस ऑफिसर है वो भी इंजर्ड हो गया इन प्रोटेस्ट के अंदर। हालांकि इस समय इमरान खान नजरबंद किए गए हैं, लेकिन उनके वर्करों द्वारा pakistan में बड़े स्तर पर प्रोटेस्ट किए जा रहे हैं। ये बताया जा रहा है कि वहां पर वहां की जो सरकार है उसको गिराने की बात की जा रही है, तख्ता पलट करने की बात की जा रही है, जबकि वहां पर 15 से 16 अक्टूबर को एससीओ समिट भी की जाएगी। बताया जा रहा है भारत की तरफ से जयशंकर वहां पर जाए, लेकिन ऐसे में एक रिपोर्ट निकलकर सामने आती है जो pakistan को वास्तव में चिंता में डाल सकती है, और वो रिपोर्ट है क्या, यदि आप यहां पर ये चीज देखो तो देख सकते हो कि israel और हमास का जो युद्ध चला है उसमें pakistan सप्लाई कर रहा है israel को 155 एमएम के सेल। ये जो रिपोर्ट के क्लेम की जा रही है वास्तव में बहुत बड़ी रिपोर्ट है, जहां पर pakistan एक तरफ मुस्लिम कंट्रीज के साथ खड़ा होता है, फलस्तीन की बात करता है, iran की बात करता है, और तो और जो और भी मुस्लिम कंट्रीज है उनके सपोर्ट में आकर खड़ा हो जाता है, वहीं दूसरी तरफ वो israel का सपोर्ट करता है अगेंस्ट हमास, अगेंस्ट फलस्तीन, जो कि अपने आप में बहुत बड़ी बात है। आप यहां पर देख सकते हो जो वेरीफाइड ट्विटर हैंडल है पंचजन्य, उसने ये रिपोर्ट निकाली है। हालांकि ये जो रिपोर्ट आई थी ये 6 से 7 महीने पहले भी आई थी, इस प्रकार का दावा किया गया था, लेकिन फिर से वही बात सामने आना, इस बार की दावा करना कि हाँ ये बिल्कुल सही खबर है। इसमें क्या है, pakistan अंदर ही अंदर israel की मदद कर रहा है। pakistan ऊपर से तो फलस्तीन का समर्थन कर रहा है, लेकिन मदद किसकी कर रहा है, israel की। एक रिपोर्ट के मुताबिक यदि देखा जाए तो pakistan israel को 155 मिलीमीटर के सेल दे रहा है। एक लीक जो रिपोर्ट आई है वो भी ब्रिटिश रॉयल एयरफोर्स की ये रिपोर्ट है, उसमें बताया गया है एक ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट जो बहरीन से रावलपिंडी पहुंचा और वहां से 155 मीटर सेल के साथ वो दुकुम पहुंचता है और सीधा वह साइप्रस एयरबेस पहुंचा, और साइप्रस से यही एयरबेस कहां पर जाता है, israel पर जाता है, जो israel को हथियार सप्लाई कर रहा है। अब यहां पर अंदाजा लगा सकते हो कि pakistan, यदि ये रिपोर्ट सामने आती है तो pakistan को कितनी मुसीबत का सामना करना पड़ सकता है। कुल मिलाकर अगर ये रिपोर्ट सही हुई तो pakistan की मुसीबत और बढ़ने वाली है, क्योंकि pakistan पहले से ही अपने घर के अंदर गृह युद्ध का सामना कर रहा है और उसको प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। तो फिलहाल हमारे पास यही अपडेट थी, आप लोग को कैसी लगी जरूर बताना और जो भी अपडेट होगी आप लोग को बताया जाएगा। लाइक सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। Thank you.